जय हिंद बच्चों। फैक्टर्स का बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझते हैं। फैक्टर्स मैंने कई बार पढ़ा रखा है, लेकिन इंपॉर्टेंट factor क्या है इसमें? प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स, गुणन खंडों का गुणनफल। फैक्टर्स का प्रोडक्ट निकालना। जैसे अगर मैं 20 की बात करूं कि अगर मैं बोलूं कि 20 के जितने भी फैक्टर्स हैं उसके 20 ही क्यों ले, क्योंकि आपको इसलिए समझाने में अच्छा लगे। पहले मैं समझा देता हूं फिर उसको फटाक से करेंगे, ठीक है। तो 20 के कितने फैक्टर्स होंगे? तो 20 can be represented in the form of 2 की पावर 2 इंटू 5 की पावर 1। This is 20, ठीक है, this is 20, ठीक है। अच्छा, पहले मैं एक देखता हूं कि अगर 20 की अगर मैं गुणनखंड को देखूं ना, तो 20 के गुणनखंड कितने हैं? तो 1, तो मुझे अल्टीमेटली 1 गुना 2 और इसका factor कौन है 4 गुना 5, इसका factor कौन है 10, इसका factor कौन है 20 है, ठीक है। अब अगर मैं गौर से एक बात देखूं ना, तो ये इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 20 आ जाएगा, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये भी 20 आ जाएगा, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो 20 आ जाएगा। तो अल्टीमेटली मेरे आंसर कितने आ रहे हैं? तो 20 की पावर कितनी आ रहा है, क्यूब आ रहा है। ये आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। मतलब 20 के जितने भी गुणनखंड थे, देखो 20 के फैक्टर्स कौन कौन थे, 1 2 4 5 10 और 20, कोई छोड़ा नहीं मैंने, ठीक है। 6 is not the factor of 20। तो 20 के जितने भी गुणनखंड थे ना, उनका प्रोडक्ट ये निकल कर आ रहा है 20 की पावर क्यूब आ रहा है, ठीक है। अब इसको समझते हैं कैसे होता है, ठीक है। देखो 20 के फैक्टर्स कैसे लिखे जाएंगे, 20 के फैक्टर्स क्या है, 20 can be represented in the form of 2 का स्क्वायर इंटू 5 की पावर 1, ठीक है। अब अगर मैं ये देखूं ना गौर से, तो इसके नंबर ऑफ factor कितने होंगे? नंबर ऑफ factor तो एक युगांडा का बच्चा भी बता देगा, क्योंकि नंबर ऑफ factor कई बार करवा रखा है, ठीक है। नंबर ऑफ factor के लिए आपको पावर में 1 जोड़ना होता है, ठीक है। तो 2 में 1 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा आपका, 3 हो जाएगा, और 1 में 1 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, ठीक है। तो इसके ना 6 फैक्टर्स है, ठीक है। 20 के 6 फैक्टर्स है जो कि हमने देख रखा है, हाँ भाई 6 फैक्टर्स तो है, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स प्यारे बच्चों क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ factor क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोडक्ट ऑफ factor जो होता है, प्रोडक्ट ऑफ factor जो होता है, जो नंबर गिवन है to the power n/2, ठीक है। ये तो गिवन नंबर है, ये गिवन नंबर कितना है, 20 है, और ये n क्या है, इसका नंबर ऑफ फैक्टर्स है। तो नंबर ऑफ फैक्टर्स कितना है, 6 अपॉन कितना बाई 2 हो जाएगा। तो इसका मतलब 20 की पावर 3 हो गई। ये देखो जो मेरा टैली कर रहा है, ठीक है, ये टैली कर रहा है, ठीक है। ये दो दो मिलकर ना एक एक बन जाते हैं, इसलिए मैं बाई 2 कर रहा हूं, ठीक है। हमेशा प्रोडक्ट ऑफ factor अगर आपको निकालना है तो आप लिखोगे x to the power n by 2, x is the given number जिसके फैक्टर्स निकालने, जिसके प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स निकालने हैं, और n क्या है, उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स है, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं। सपोज आपको मैं ये बोलूं कि एक 120 का निकालो, 120 का प्रोडक्ट ऑफ factor, 120 का प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स कितना होगा? तो आप बोलोगे सर 120 का प्रोडक्ट ऑफ factor अगर निकालना है तो सबसे पहले आपको 120 को ब्रेक डाउन करना होगा। 120 can be represented in the form of 8 times of 15, this can be further represented in the form of 2 की पावर 3, 3 की पावर 1 और 5 की पावर 1। सर ये 120 आ गया, ठीक है।
अगर मैं इसका नंबर ऑफ factor अगर देखूं प्यारे बच्चों, नंबर ऑफ factor अगर देखूं तो नंबर ऑफ फैक्टर्स का कैसे निकलेगा, पावर में एक जोड़ दो, 4 गुना 2 गुना 2, तो इसका मतलब 16 फैक्टर्स होंगे। कितने फैक्टर्स होंगे? 16 गुणनखंड होंगे। 120 को 16 लोग काट रहे होंगे, ठीक है, 16 नंबर factor है ना, 16 फैक्टर्स होंगे, ठीक है। तो इसका प्रोडक्ट ऑफ factor कितना होगा, तो प्रोडक्ट ऑफ factor की बात करूं, ठीक है, तो प्रोडक्ट ऑफ factor जितने भी 16 लोग हैं उसको आपस में गुना करने पर कितना आएगा, तो 120 लिख दिया मैंने, पावर में कितना हो जाएगा, तो इसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं, 16 है, अपॉन में क्या कर दो, 2 कर दो, इसका मतलब 120 टू the power कितनी हो गई, 8 हो गया, ठीक है। आपको एग्जाम में ना आंसर इस फॉर्म में देगा, छोड़ देगा, ये सॉल्व नहीं करके देगा, ठीक है, 120 टू the power 8, ठीक है। तो मुझे बताया जल्दी से कमेंट बॉक्स में कि 300 के प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे, ठीक है, 300 का प्रोडक्ट ऑफ factor कितना होगा ये बताए, ठीक है। और अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है तो आप इसे लाइक और शेयर भी करें और अपनी डिमांड भी रखें कि सर इस पर एक वीडियो बनाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।